तो नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो में फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और अक्सर बकरी पालन में ये होता है कि बकरियों को दस्त लगते रहते हैं, तो दस्त कैसे सही करें? बहुत सारे भाइयों की क्वेरी रहती है, विमल भाई हमारे बकरे को दस्त हो गया, हमारे बच्चे मेमने को दस्त हो गया और हम इसका इलाज क्या करें। तो देखिए, dast ka ilaaj उसी हिसाब से किया जाता है जिस प्रकार के दस्त होते हैं। तो यदि बकरे को या बकरी को यदि आपने चारे में परिवर्तन किया और परिवर्तन करने की वजह से दस्त हुए हैं तो आपको वो चारा बंद करना होता है। दूसरी चीज़, आपको दाना बंद करना होता है। ये दो चीज़ें आपको हरा चारा और दाना बंद करना है, या जो भी आपने परिवर्तन किया है, अचानक से कोई चीज़ दी है उसको बंद करना होता है। इसके बाद इलाज करना होता है। तो बड़ी बकरियों का, यदि बड़ी बकरियों में दस्त हुए हैं तो इनका आप क्या करोगे, दो टैबलेट मैं सिर्फ बताऊंगा, एक ही टैबलेट से आपको आराम हो जाएगा। आप सल्फाडीमाडीन की टैबलेट ले सकते हो और हाफ टैबलेट, यदि बड़ी बकरी है तो उसको हाफ टैबलेट देंगे, उतने से ही आराम मिल जाता है। यदि कोई चीज़ चारे वगैरह में परिवर्तन कर दिया है और इस वजह से कुछ अपच की समस्या हो गई है तो पाउडर आता है, नेबलॉन पाउडर आता है, आप वो दे सकते हो, उससे जो है आराम मिल जाता है। सबसे ज़्यादा जो समस्या होती है वो होती है छोटे बच्चों में। यदि छोटे मेमनों में दस्त की समस्या हो गई, जैसा कि कल मैंने, मेरे पास बारह तेरह चौदह मेमने हैं और सबको मैं इस समय चूँकि तीन महीने के लगभग मेमने होने जा रहे हैं, तो इस समय मैं उनको दाने पे ले आया हूँ, गेहूँ वगैरह इस तरह से जो भी हमने बैलेंस फीड बनाई हुई है वो देता हूँ। तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ मेमना ज़्यादा चालाक होता है, चालाकी की वजह से ज़्यादा दाने खा लेता है, तो इस तरह से भी दस्त हो जाते हैं। तो इस तरह से एक मेमने को दस्त हो गए हैं, जैसा आप देख रहे हैं ये मेमना है, मेमनी है और इसको दस्त हो गए हैं, ये देखिए। तो इस तरह से यदि बिल्कुल गीले दस्त करने लगता है तो अब इस मेमने को हमको अलग रखना होगा। जब भी हम दाना बाटा अन्य मेमनों को देंगे तो इसको नहीं देना है, इसको आपको दो तीन दिन रोक लगानी होगी। और अक्सर इस तरह से जो दस्त होते हैं, ये देखिए अभी मैं चूँकि बाड़े पे आया था तो ये दस्त किए हुए पड़े हैं, इसी मेमनी ने करे हैं इस तरह से ये दस्त। तो यदि इस तरह से दस्त होते हैं तो मैंने ये प्रैक्टिकल अनुभव किया है कि जो मेमना कमज़ोर होगा, आपका अक्सर कमज़ोर होगा या एनीमिक हो गया होगा, जिसमें दवा इलाज कर चली होगी, वो मेमने जल्दी, उनका पाचन सही नहीं होता है, वो जल्दी से दस्त करने लगते हैं यदि आप कुछ भी चीज़ देते हैं, दाना बाटा अधिक खा लेते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कि ये मेमनों में दस्त हो गए तो अब इनका बचाव क्या करेंगे, छोटे मेमनों को कौन सी dast Ki Dava देंगे। तो सबसे पहले चीज़, छोटे मेमनों को आपको सिरप देने हैं, जैसे ओ टू या ओ जेड का आपका सिरप आता है, वो आपको सिरप चला देना है। तीन तीन एम एल, जो छोटे मेमने हैं लगभग एक महीना डेढ़ महीना, उनको तीन तीन एम एल सुबह शाम सिरप दोगे, उससे सही हो जाएंगे। एक चीज़, जिन मेमनों में दस्त की समस्या हुई है सबसे पहले उसकी डिवार्मिंग ज़रूर करनी है। कीड़े की आपको अल्बोमार दवा दे देनी है, इसके बाद dast Ki Dava देनी है।
यदि मेमना दो तीन महीने का, जैसा मैंने आपको दिखाया ढाई महीना तीन महीना का मेमना होने जा रहा है, इस तरह के मेमनों में अब हम कौन सी dast Ki Dava देंगे? तो यदि आपके पास सिरप रखा है तो वो दे सकते हो, चूँकि सिरप वगैरह थोड़े महंगे पड़ते हैं इसलिए दवाएँ जो बोलस हैं वो थोड़ा सिरप की तुलना में सस्ती पड़ती हैं। बाकी सबसे सस्ता तो इंजेक्शन ही पड़ता है, पर छोटे मेमनों में आपको इंजेक्शन यूज नहीं करने हैं। आपको क्या करना है कि यदि इतना मेमना है तो आपको हाफ बोलस, ये मान लो कि नारफ्लॉक्स की जो टैबलेट आती है, सल्फाडीमाडीन आप छोटे बच्चों में मत दीजिएगा, देना है तो चौथाई एक वन फोर्थ हिस्सा आप दे सकते हो, जो बोलस आती है बड़ी वाली वो दे सकते हो। नहीं तो इनमें नारफ्लॉक्स टीजेड की यदि आप टैबलेट यूज करते हैं, पीली पीली टैबलेट आती है, मैं इसमें लगा दूंगा, आप लोग देख लेना। नारफ्लॉक्स टीजेड की हाफ टैबलेट जो है या वन थर्ड, एक टैबलेट के तीन भाग कीजिएगा, सुबह शाम सुबह शाम करके दो दिन यदि आप दे देते हैं तो जो भी दस्त की समस्या है वो दस्त की समस्या ख़त्म हो जाएगी। तो ये दस्त का बहुत ही प्रैक्टिकल किया हुआ इलाज है मेरा, हंड्रेड परसेंट काम करता है। लेकिन देखना बस आपको यही होगा कि आपको वो चीज़ बंद करनी होगी जिसकी वजह से मेमने को दस्त हुए हैं, मेमने को हरा चारा या दाना बंद करना ही होगा। ऐसा ही बकरियों में है और अक्सर फार्मों पे ये समस्या बनी ही रहती है। बहुत सारे भाइयों का रहता है कि मेरे मेमने को दस्त हो गए, विमल भाई क्या इलाज करें, तो उसके ऊपर मैंने देखो ये वीडियो बना दिया है और ये आप प्रैक्टिकल करेंगे तो उसका रिजल्ट पाएंगे। छोटे मेमनों में आप नेबलॉन पाउडर का यूज मत कीजिएगा, यदि बड़े बकरे हैं तो उन्हीं में नेबलॉन पाउडर देना है। अब आप कहेंगे कि छोटे मेमनों में नेबलॉन पाउडर यूज क्यों नहीं करना है, बहुत सारे भाइयों की क्वेरी रहती है। तो देखिए मैंने जहाँ तक अनुभव किया है, छोटे मेमनों को यदि नेबलॉन पाउडर वगैरह घोल के पिलाते हैं तो जल्दी से गुटकते नहीं है, उसमें छोटा छोटा सा बारीक पिसा हुआ रहता है, तो कई बार लंग्स में जाने की समस्या रहती है, बुरादा टाइप का होता है। अक्सर बकरों में खांसी है, इस तरह से जैसे ही पिलाओगे खांसी लग जाती है, सही से उसको गुटकते नहीं है। यदि मेमना सही से गुटक गया तब तो ठीक है, यदि गलती से आप नए हैं और नेबलॉन पाउडर एकदम से पिला रहे हैं तो आ, ये मान लीजिए वो पाउडर होता है पिसा हुआ, तो कई बार लंग्स में चला जाता है, बकरों में खांसी है, इस तरह से फिर ड्रिंचिंग निमोनिया होने का खतरा रहता है। इसलिए आप ये जो नारफ्लॉक्स टीजेड की मैंने टैबलेट बताई है इसको यूज कीजिएगा, बिंदास रिजल्ट मिलेगा, आपका मेमना जो है सही हो जाएगा। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको इस तरह की जानकारी जो है मेरे चैनल पर मिलती रहती है। तो चलता हूँ दोस्तों, मिलूंगा फिर अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। Bye bye, have good day, thank you.